नमस्कार, आप देख रहे हैं SDF Live India. लोकसभा चुनाव के बाद रुपौली विधानसभा उपचुनाव में भी करारी हार से सदमे में चल रही बीमा भारती पर सीएम नीतीश कुमार द्वारा एक बार फिर भरोसा जताने की चर्चा सियासी गलियारे में तैरने लगी है। हालाँकि बीमा भारती अगर एक बार फिर सीएम नीतीश कुमार के पक्ष में सदन की शोभा बढ़ाती हैं तो बिहार विधानसभा चुनाव से पहले लालू तेजस्वी के लिए एक बड़ा झटका कहा जा सकता है। वैसे सांसद बनने की तमन्ना पालते हुए सीएम नीतीश कुमार का साथ छोड़कर राजद के शामियाने में गई पूर्णिया जिले के रुपौली की पूर्व विधायक बीमा भारती न ही सांसद बन सकी और न ही रुपौली विधानसभा के उपचुनाव में एक बार फिर उनकी जीत का डंका बज सका। लोकसभा चुनाव में निर्दलीय प्रत्याशी राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव के सामने उन्हें चित होना पड़ा तो विधानसभा के उपचुनाव में शंकर सिंह ने उनकी रही सही कसर निकाल दी। लोकसभा चुनाव में महागठबंधन की ओर से न केवल 50 से अधिक विधायक और एमएलसी ने उनके लिए पूर्णिया लोकसभा चुनाव में कैंप किया, बल्कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी भी उनकी जीत के लिए लगातार दहाड़ते रहे। बावजूद इसके आरजेडी की कैंडिडेट बीमा भारती की ऐसी स्थिति रही मानो जनता ने उन्हें कभी कबूल ही नहीं किया हो। कहा जा सकता है कि लोकसभा चुनाव में पूर्णिया की जनता ने न केवल उन्हें राजनीतिक तौर पर हाशिए पर धकेल दिया, बल्कि लगातार दो बार से पूर्णिया का प्रतिनिधित्व करते आ रहे एनडीए समर्थित जदयू उम्मीदवार संतोष कुशवाहा को भी जमीन सुंघा दिया और पप्पू यादव ने धमाकेदार जीत दर्ज किया। विधायिका से त्याग पत्र देने के कारण हुए रुपौली विधानसभा के उपचुनाव में बीमा भारती को आरजेडी ने एक बार फिर मौका देकर उनके राजनीतिक अस्तित्व को बचाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन इस उपचुनाव में भी बीमा भारती अपनी शाख के अनुरूप जनता का समर्थन हासिल नहीं कर सकी। जदयू प्रत्याशी कलाधर मंडल सहित आरजेडी की बीमा भारती को पछाड़ते हुए निर्दलीय प्रत्याशी शंकर सिंह ने जीत हासिल कर ली। हालाँकि कहा जा रहा है कि पूर्णिया के सांसद राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव की रणनीति के ही कारण बीमा भारती को विधानसभा के उपचुनाव में महज तीस हजार वोटों से संतोष करना पड़ा और शंकर सिंह को जीत मिली। दरअसल पप्पू यादव राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव को अपनी राजनीतिक हैसियत का एहसास कराना चाहते थे। यही कारण उन्होंने बीमा भारती को एन केन प्रकार पटखनी देकर अपनी राजनीतिक क्षमता का लोहा मानने के लिए लालू तेजस्वी को मजबूर कर दिया। लोकसभा चुनाव के बाद रुपौली विधानसभा के उपचुनाव में भी मिली हार के बाद राजनीतिक गलियारे में इस बात की चर्चा जोर पकड़ने लगी थी कि सांसद बनने के चक्कर में विधायक पद भी गंवा चुकी बीमा भारती के लिए राजनीतिक अस्तित्व बचाए रखना मुश्किल होगा। लेकिन अब जो खबर सामने निकल कर आ रही है उसके मुताबिक अपने राजनीतिक दुश्मन को भी सीपीआर देकर राजनीतिक तौर पर जिंदा रखने में महारत हासिल कर चुके बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने कभी बेहद करीबी नेत्री कहलाने वाली बीमा भारती को सीपीआर देना शुरू कर दिया है। वैसे बीमा भारती भले ही जदयू छोड़कर राजद में चली गई हैं, लेकिन उनके घर में जगह-जगह लगी सीएम नीतीश कुमार की तस्वीरें इस बात की गवाह दे रही हैं कि उनका रिश्ता जदयू से खत्म नहीं हुआ है। उनके घर में लालू तेजस्वी की एक भी तस्वीर नहीं होना इस बात का प्रमाण भी है कि वहाँ कि वह अंदर से लालू तेजस्वी के साथ नहीं गई थी। बस उन्हें यह मूल्यांकन करना था कि बिहार की बदली हुई राजनीतिक तस्वीर के बीच वह आरजेडी के फ्रेम में फिट बैठती हैं या नहीं। सियासी जानकारों का कहना है कि सीएम नीतीश कुमार की कृपा से बीमा भारती न केवल एमएलसी बनेंगी, बल्कि उन्हें मंत्रिमंडल में भी शामिल किया जा सकता है। बिहार विधानमंडल में मानसून सत्र के आखिरी दिन सीएम नीतीश कुमार के चैम्बर में जाकर बीमा भारती के मिलने पर सियासी गलियारे में तरह-तरह की चर्चा हो रही है। जानकारों का यह भी कहना है कि सीएम नीतीश कुमार ने मंत्री लेशी सिंह की नाराजगी के बाद भी बीमा भारती के लिए जदयू का दरवाजा खोल दिया है। बात अलग है कि बीमा भारती इस मामले पर खुलकर कुछ बताने के बजाय मुस्कुरा सिर्फ यही कहती हैं, नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री हैं और वह मुख्यमंत्री से मिलने के लिए उनके चैम्बर में गई थी। लेकिन कहा जा रहा है कि उनकी मुस्कुराहट के पीछे वह राज छुपा है जो आने वाले दिनों में सबके सामने आना तय है। सियासी जानकारों के मुताबिक सीएम नीतीश कुमार के विरुद्ध अमर्यादित टिप्पणी करने और उनकी मिमिक्री करने के जुर्म में एमएलसी पद से बर्खास्त किए गए सुनील सिंह की जगह पर बीमा भारती को एमएलसी बनाने को लेकर सीएम नीतीश कुमार ने रणनीति तैयार कर ली है। जदयू के बीमा भारती का नाम एमएलसी पद के लिए अगर नामित किया जाता है तो बिहार विधानसभा में बहुमत होने के कारण किसी तरह का विघ्न आने की संभावना तो नहीं है। मंत्री पद नहीं दिए जाने से नाराज होकर राजद खेमा में गई बीमा भारती की मुराद भी पूरी हो सकती है। ऐसे सुनील सिंह अगर बर्खास्त नहीं किए जाते तो उनका कार्यकाल आगामी 2026 के जून तक था, लेकिन सदन की गरिमा लांग कर सीएम नीतीश पर अमर्यादित तरीके से हमलावर रहने का खामियाजा पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के मुंहबोले भाई और लालू प्रसाद यादव के करीबी एमएलसी सुनील सिंह को भुगतना पड़ा है। बहरहाल सुनील सिंह की बर्खास्तगी का कारण चाहे जो कुछ भी रहा हो, लेकिन यह खबर बीमा भारती के लिए इसलिए आह्लादित करने वाला माना जा सकता है क्योंकि सुनील सिंह की जगह उन्हें एमएलसी बनाने की रणनीति तेज हो चुकी है और आने वाले समय में बीमा भारती एमएलसी पद को सुशोभित करते हुए अगर एक बार फिर मंत्री भी बन जाए, शायद किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि समय समय पर कई तरह के राजनीतिक फैसले लेकर विरोधियों सहित समर्थकों को भी चौंकाते रहे सीएम नीतीश कुमार बीमा भारती को एमएलसी बनाकर और मंत्रिमंडल में शामिल कर किस तरह का संदेश देते हैं।